नमस्कार दोस्तों, मैं ravindershokeen आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बनाएंगे ड्रैगन फ्रूट से वाइन। ड्रैगन फ्रूट मार्केट में दो तरह के अवेलेबल हैं, एक व्हाइट कलर का और एक अंदर से रेड निकलता है। बिल्कुल हमें जो भी मिलेगा उससे हम वाइन बना लेंगे। इस वीडियो में मैं आपको काफी सारी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं, तो दोस्तों अंत तक मेरे साथ बने रहिएगा। तो चलो शुरू करते हैं वाइन बनाना।
यहाँ पे मैंने लिया है ग्लास का एक कंटेनर जिसे मैंने अच्छे से स्टेरलाइज कर लिया है। छः पीस मैंने ड्रैगन फ्रूट के लिए हैं जो कि तकरीबन दो किलो हैं। 700 ग्राम Desi Khand का इस्तेमाल करेंगे, आप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये गेहूं लिए हैं, अंदाजन ये 60 से 70 ग्राम होंगे। इनको मैंने थोड़ा सा भून लिया है। अच्छे फ्लेवर के लिए दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा लिया है, छः इलायची ली है और चार लौंग, सवा तीन लीटर आरओ का पानी लिया है। आप मिनरल वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक टीस्पून pectic enzyme है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप पपीते का छिलका ले लीजिए, मीडियम साइज़ का एक पपीता लीजिए और उसका आधा छिलका निकाल लीजिए और उसका इस्तेमाल कीजिए। क्यों इस्तेमाल किया जाता है वीडियो में इस बारे में भी बात करेंगे। वाइन बनाने के लिए आधे नींबू के रस की हमें ज़रूरत पड़ेगी। इस बारे में भी मैं डिटेल में आपको बताऊंगा कि इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है। वाइन बनाने के लिए मैं Lalvin yeast का इस्तेमाल कर रहा हूं। अगर आपके पास रेड स्टार ईस्ट है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या ईस्ट को घर पे भी आप तैयार करके उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। घर पे आप ईस्ट को कैसे तैयार कर सकते हैं उसका वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कंटेनर को एयर लॉक करने के लिए Cling film यानी कि किचन wrap sheet और एक रबड़ बैंड का इस्तेमाल करेंगे। ये बहुत ही अच्छे से काम करता है। ड्रैगन फ्रूट को हमें बीच में से काट लेना है और चम्मच की मदद से पल्प को हमें निकाल लेना है। पल्प बहुत ही आसानी और सफाई से निकल जाएगा, उसे हमें कंटेनर के अंदर ले लेना है। एक बार ड्रैगन फ्रूट के फायदे भी हम देख लेते हैं। ड्रैगन फ्रूट फैट फ्री होता है, इसमें काफ़ी सारे फाइबर पाए जाते हैं, इम्यून सिस्टम को भी ये बूस्ट करता है, ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है और ग्लूकोज लेवल को भी ठीक बनाए रखता है। हमारे दांतों के लिए, आंखों के लिए और हमारी हड्डियों के लिए भी काफ़ी लाभदायक है। कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी ये नियंत्रण में करता है। पहले ये ड्रैगन फ्रूट हिंदुस्तान में नहीं उगाया जाता था, लेकिन अब इसकी खेती यहाँ पे भी होने लग गई है। दोस्तों ड्रैगन फ्रूट के पल्प को निकालकर कंटेनर में डालते हुए आज एक अहम सवाल आप लोगों से मैं पूछ ही लेता हूँ। मेरे से बार-बार पूछा जाता है क्या हमें वाइन को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहिए या नहीं। आप में से भी काफ़ी सारे दोस्त वाइन और बियर को घर में स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते होंगे, लेकिन ऐसा करना ठीक नहीं है। मेरा जवाब ना में है, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर हम बियर या वाइन में अल्कोहल परसेंट बढ़ाएंगे तो उसके साथ साथ मेथनॉल केमिकल भी बढ़ जाएगा, जो कि हमारी सेहत के लिए काफ़ी हानिकारक होता है। दोस्तों जो भी वाइन या बियर हम बाजार से खरीदते हैं, यानी कि ठेके से या वाइन शॉप से, उनमें भी ये केमिकल होता है। वाइन में चौदह और स्ट्रॉन्ग बियर में नौ परसेंट से कम अल्कोहल रखा जाता है ताकि मेथनॉल की मात्रा सही रहे। अगर मेथनॉल की मात्रा सही रहेगी तो पीने वाले को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी।
एक और बात दोस्तों, घर में बनी वाइन भी उतनी ही सेफ है जितनी हम बाजार से या ठेके से या वाइन शॉप से लेके पीते हैं। हाँ, बस हमारी वाइन अच्छे से क्लीन हो जानी चाहिए।
वाइन के अच्छे से क्लीन होने के बाद ही वाइन को पीना चाहिए, बस इसी बात का ध्यान रखना है।
ड्रैगन फ्रूट के पल्प को मैंने कंटेनर में ले लिया है। आप चाहो तो इसे मैश कर सकते हो, मैंने इसको ऐसे ही छोड़ा है। अब ऐड कर देंगे दालचीनी, लौंग और इलायची। गेहूं को मैंने थोड़ा सा भून लिया है, इसे जलाना नहीं है, ज़्यादा देर के लिए नहीं भूनना, बस एक खुशबू आने तक ही मैंने इसको भूना है। कंटेनर में इसको भी ऐड कर देंगे। गेहूं को वाइन में इस्तेमाल करने से वाइन की थिकनेस बढ़ जाती है और टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। इसे कई बार अल्कोहल परसेंटेज बढ़ाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके अंदर स्टार्च होता है गेहूं के अंदर, जिससे अल्कोहल परसेंट बढ़ जाती है। 700 ग्राम Desi Khand भी ऐड कर देंगे। बहुत सारे दोस्त हमारे पूछते हैं कि ये Desi Khand क्या होती है। ये अनरिफाइंड शुगर ही होती है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप मिश्री का, शहद का या गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उनके भी अपने फ़ायदे हैं। अगर वो भी ना हो तो आप सीधा सीधा चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। खांड ऐड कर चुका हूं। अब सवा तीन लीटर पानी भी इस कंटेनर के अंदर मैं ऐड कर रहा हूं फिलहाल के लिए। ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में हम पानी और भी इसके अंदर ऐड कर लेंगे, क्योंकि जो ये ड्रैगन फ्रूट है ये काफ़ी चिपचिपा होता है। हमारी वाइन काफ़ी थिक बनने वाली है। ज़्यादा थिकनेस मेरे को लगी तो एक लीटर पानी और ऐड करूंगा, जिसके अंदर 200 ग्राम खांड और भी ऐड कर लूंगा। कंटेनर में पानी मैंने ऐड कर लिया है। अब पोटेशियम मेटाबिसल्फाइट या सोडियम मेटाबिसल्फाइट जो भी आपके पास है, दो चुटकी भर इसके अंदर डाल देनी है। अगर इनमें से आपके पास कुछ भी नहीं है तो आपको ये सवा तीन लीटर पानी बॉइल्ड करके ही उबलता हुआ डालना है कंटेनर के लिए। बिल्कुल उबलता हुआ डाल दें, बिल्कुल कंटेनर टूटने की चिंता ना करें, कंटेनर नहीं टूटेगा। वैसे तो दोस्तों मैं पोटेशियम मेटाबिसल्फाइट का इस्तेमाल वाइन में करता हूं, लेकिन पोटेशियम मेटाबिसल्फाइट मेरे पास खत्म था तो सोडियम मेटाबिसल्फाइट की दो चुटकी मैंने कंटेनर के अंदर ऐड कर दी है। अब हमें इस मस्ट को अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद Cling film से कंटेनर को एयर टाइट कर देंगे और रबड़ बैंड ऊपर लगा देंगे। चौबीस घंटे के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद आगे का प्रोसेस देखेंगे। कंटेनर को रखे हुए 24 घंटे हो चुके हैं। Hydrometer है मेरे पास यहाँ पर, लेकिन दोस्तों मैंने इसका इस्तेमाल करना बंद कर दिया। ये सिर्फ रीडिंग दिखाता है जितनी हमने शुगर डाली है उसकी। फ्रूट के अंदर जो नेचुरल शुगर है उसको ये नहीं दिखाता, उसे हम ब्रिक्स में नाप सकते हैं। Refractometer की आवश्यकता उसके लिए हमें पड़ती है। अगर हम Hydrometer के हिसाब से अपनी वाइन के अंदर शुगर ऐड करते हैं तो हमेशा हमें अल्कोहल परसेंटेज अधिक ही मिलेगी, क्योंकि जो फ्रूट के अंदर स्वीटनेस है वो भी बाद में कन्वर्ट हो जाएगी अल्कोहल के अंदर और हमारी जो वाइन है वो स्ट्रांग बन जाएगी। तो इसलिए दोस्तों मैंने इसका इस्तेमाल करना बंद कर दिया है Hydrometer का। दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि बिना Hydrometer के मैं कैसे कैलकुलेशन करता हूं। सीधी सी कैलकुलेशन है, फ्रूट आपने जितना भी ऐड किया है उसको साइड कर दो, उसको नहीं आपने कैलकुलेट करना है। हाँ, पानी जितना भी लीटर आप डाल रहे हो पर लीटर के हिसाब से 200 से लेके 220 ग्राम तक आप शुगर ऐड कर सकते हो 11 से 12 परसेंट अल्कोहल पाने के लिए। दोस्तों अगर आप जूस से वाइन बना रहे हैं तो उसकी भी सीधी सी कैलकुलेशन है। आप किसी भी फ्रूट के जूस से अगर वाइन बनाते हैं तो पाँच से सात परसेंट अल्कोहल उसमें वैसे ही मिल जाएगी बिना शुगर को ऐड किए, उसके नेचुरल शुगर से। तो हमें सिर्फ उसमें 80 से 100 ग्राम पर लीटर के हिसाब से शुगर ऐड करनी है, उससे ज़्यादा करने की हमें आवश्यकता नहीं है। हमें अच्छी खासी परसेंटेज मिल जाएगी अल्कोहल की, तकरीबन 11 से 12 परसेंट के आसपास। यहाँ पे मैंने pectic enzyme ले लिया है जो कि एक टीस्पून था, इसको हम कंटेनर के अंदर ऐड कर देंगे। आधे नींबू का जूस भी हम कंटेनर में ऐड करेंगे और साथ में ही ईस्ट भी ऐड कर देंगे। दोस्तों एक बार बात कर लेते हैं वाइन के अंदर हम नींबू का जूस क्यों डालते हैं। नींबू के जूस या सिट्रिक एसिड डालने से वाइन का पीएच सही रहता है। वाइन का अगर पीएच सही रहेगा, उसे कम रखा जाता है, तीन से लेके 3.6 तक रखा जाता है। इसका एक अपना ही मापदंड है, अपना ही एक स्केल है, तो उसी स्केल के बेस पे इसे 3 से 3.6 तक रखा जाता है। अगर ये पीएच सही रहेगा तो वाइन के अंदर फर्मेंटेशन बहुत ही अच्छे से होगी और अनचाही ईस्ट, वाइल्ड ईस्ट जिसे हम नहीं चाहते, वो इसके अंदर नहीं पनपती, जो कि वाइन के टेस्ट को खराब करती है और जो हानिकारक अल्कोहल इसके अंदर बना देती है, वह हमारी वाइन के अंदर बना देती है, वो उसकी पैदावार रुक जाती है, उस पर रोकथाम लग जाती है। तो ये बहुत जरूरी है सिट्रिक एसिड का हमारी वाइन के अंदर होना। ईस्ट को भी मैंने कंटेनर में ऐड कर दिया है। अब कंटेनर के ऊपर Cling film मैं लगा दूंगा और ऊपर से रबड़ लगा के इसे एयर टाइट कर दूंगा। दो तीन घंटे के बाद देखेंगे इसमें फर्मेंटेशन चालू हुई या नहीं, तो मिलते हैं दो तीन घंटे के बाद। कंटेनर को रखे हुए तकरीबन ढाई घंटे का समय हो गया है। Cling film यानी कि किचन wrap sheet ऊपर की तरफ फूल गई है, यानी फर्मेंटेशन अच्छे से चालू हो गई है। फर्मेंटेशन के दौरान ईस्ट कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ती रहती है, जिसकी वजह से ये Cling film ऊपर की तरफ फूल गई है। कुछ नहीं करना, बस हथेली से धीरे से इसको प्रेस करना है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देना है। कार्बन डाइऑक्साइड रबर के नीचे से आराम से बाहर निकल जाएगी, बाहर की कोई भी ऑक्सीजन या हवा अंदर कंटेनर के अंदर नहीं आएगी। ऐसा करने से एक तो ये जो किचन wrap sheet है ये फटेगी नहीं, दूसरा ऊपर से निकलेगी भी नहीं। जब भी Cling film को हम चेंज करेंगे, एक बार हमें ये प्रेशर हथेली के दबाव से निकाल देना है, ज़्यादा बार हमें ऐसा नहीं करना, बाकी ये अपने आप निकलता रहेगा। वाइन को अब हम फर्मेंटेशन होने के लिए छोड़ देते हैं, कल देखेंगे अब इसे। वाइन को फर्मेंट होते हुए 24 घंटे हो चुके हैं। कंटेनर को एक बार खोल लेना है और एक स्टेरिलाइज कड़छी से एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दोबारा से इसे एयर लॉक करके फर्मेंटेशन के होने के लिए रख देंगे। ऐसा हमें लगातार सात दिन तक करना है। कंटेनर को हर एक 24 घंटे में हमें खोलना है और स्टेरिलाइज कड़छी से एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमें इसको ज़्यादा देर के लिए मिक्स नहीं करना, कुछ सेकंड के लिए ही मिक्स करना है ताकि ईस्ट को थोड़ी सी ऑक्सीजन मिल जाए और ईस्ट ठीक से काम करती रहे। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, जल्द ही मैं दूसरा पार्ट भी इसका अपलोड कर दूंगा जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।